इस ब्रह्मांड में हम सब मुसाफिर हैं। अनंत में स्वयं की खोज, ज्ञान के शिखर पर साधनाओं की खोज। हमारा चंचल मन सूक्ष्म से गूढ़ और गूढ़ से सूक्ष्म की कभी ना खत्म होने वाली इस यात्रा में चल पड़ा है, तो फिर कहां मिलेगा सुख? कहां जागृत होगी चेतना? आखिर कौन बताएगा कि हम खुद शून्य हैं या फिर पूरा ब्रह्मांड ही शून्य सा सूक्ष्म बनकर हमारे भीतर समाया हुआ है। मगर जीवन तो क्षणभंगुर है। सांसारिक मोह माया के वशीभूत बनाए गए हमारे महल और धन दौलत सब यहीं रह जाने हैं। आखिर कब हम अपने मन के पार शून्य को समझकर ध्यान और चेतना के सहारे अंतर यात्रा शुरू करेंगे? अनुभूतियों की गहराइयों में शांति के सूत्र खोजकर आखिर कब अंतस की अनंत सुखद यात्रा पर निकल पड़ेंगे? वो वक्त आ गया है। Acharya सम्राट डॉक्टर Shivmuni जी महाराज साहिब ने ओसवाल कुल के एक ऐसे परिवार में जन्म लिया जो आर्थिक रूप से संपन्न था। बचपन के धार्मिक संस्कारों ने युवावस्था तक आते आते आप श्री को Jain धर्म में ध्यान के गूढ़ रहस्यों की खोज के लिए प्रवृत्त किया। आप श्री के मानस पटल पर कई प्रश्न उठ खड़े हुए। मैं कौन हूं? मेरा जन्म क्यों हुआ? मैं कहां से आया हूं? मुझे कहां जाना है? bhagwan mahaveer ने साधना का कौन सा मार्ग अपनाया था? ध्यान का वो सरलतम मार्ग कौन सा है जिस पर चलकर दुनिया की हर धर्म प्राण आत्मा मोक्ष प्राप्त कर सकती है? इन सभी प्रश्नों के उत्तर तलाशने के लिए 17 मई 1972 को आप श्री ने Jain भगवती दीक्षा अंगीकार की। इसके बाद भी ध्यान के सरलतम मार्ग की खोज का सिलसिला जारी रहा। 1978 में गुरु आज्ञा पाकर आप श्री bhagwan mahaveer के बताए ध्यान साधना पथ की खोज में भारत भ्रमण पर निकल पड़े। भारत भ्रमण में आप श्री ने ध्यान विधियों को खुद परखा और कई नए प्रयोग किए और आखिरकार आत्म ध्यान की साधना एवं bhagwan mahaveer की साधना की तलाश पूरी हुई। अपने आत्म स्वरूप के बोध के साथ साथ अपनी साधना का शिखर भी पा लिया।
दृढ़ संकल्पों और अथक परिश्रम व पुरुषार्थ से आचार्य श्री ने जो पाया, उसे अब जन जन तक पहुंचाने का आध्यात्मिक उपक्रम चल रहा है। आपके प्रमुख शिष्य आत्मयोगी श्रमण संघीय प्रमुख मंत्री श्री sirishmuni जी, आप श्री के सानिध्य में संपन्न होने वाले सभी शिविरों के आप एकमात्र साक्षी तो हैं ही। सभी ध्यान शिविरों का संचालन भी आप ही करते हैं। अरिहंत परमात्मा श्री सीमंधर स्वामी जी की प्रत्यक्ष कृपा एवं जिन शासन सहायक रक्षक देवी देवताओं के सहयोग से वीतराग साधिका निशाजी द्वारा आचार्य भगवान के सानिध्य में वर्ष 2006 से लगातार आत्मध्यान शिविरों के माध्यम से साधकों को अमृतपान करवा रहे हैं। देखिए ध्यान शिविरों में कैसी इंद्रधनुषी छटा बिखरी है। मन के अंधेरे कोनों से कैसे प्रकाश की किरणों का अवतरण हो रहा है। देखिए कैसे विचार और भाव केंद्रित हो गए हैं। मन और प्राण उसमें घुलने लगे हैं। देखिए कैसे शिवरार्थियों की रुचियां, प्रवृत्तियां और जीवन को देखने, परखने, समझने और फिर क्रिया प्रतिक्रिया करने का नजरिया ही बदल गया है। आइए हम सब बिना वक्त गवाए हिस्सा बनते हैं आत्मध्यान साधना के इस अलौकिक जश्न का और खोजते हैं अपने अंतस में खुशियों का खजाना।
अरिहंत परमात्मा महाविदेह क्षेत्र में विराजमान तिन्नानंग तार्याणं बुद्धानंग बोह्यानंग मुत्तानंग मयगानंग स्वनुनंग सौदर्शिनंग, सर्वज्ञ सर्वदर्शी तीनों लोकों को एक साथ जानते हैं और देखते हैं। उनका दृष्टा भाव इतना परिपक्व होता है, दर्पण की भांति तीनों लोकों को, हर प्राणी के भूत भविष्य वर्तमान को जान, परंतु किसी भी जीव में हस्तक्षेप नहीं करते। कर्म सिद्धांत को स्वीकार करते हुए जो जैसा जीव, जिसने जैसा कर्म किया उसके अनुसार वह अपने गति में जाता है और कर्म फल भोगता है। नरक के नेरिये भयंकर दुख अनुभव करते हैं।
प्रभु कुछ नहीं कर सकते उनके लिए। क्या प्रभु की करुणा उनको बाहर निकाल सकती है? पशु पक्षी इनको भोजन नहीं मिलता, भगवान कुछ नहीं कर सकते। किसी के पास, मनुष्य के पास धन है, किसी के पास नहीं है। चार गति चौरासी लाख जीवा योनियों में हर जीव अपनी गति में भ्रमण कर रहा है। प्रभु कुछ नहीं करते। उनका दृष्टाभाव एक समय के लिए भी खंडित नहीं होता। उनकी अनंत करुणा बहती है। किन के लिए बहती है? जिनकी रुचि है संसार सागर से पार होने की, जो समझते हैं कि मैं अनादिकाल के मिथ्यात्व से बंधा हूं, मुझे मिथ्यात्व को तोड़कर अज्ञान, मोह, मिथ्यात्व, माया से ऊपर उठ करके मुझे सत्य को प्राप्त करना है, सत्य में जाना है। प्रभु उनके लिए करुणा करते हैं, उनके लिए मार्गदर्शन देते, उनके लिए वाणी आती, उनके लिए समोसरण रचा जाता है। समोसरण में पशु पक्षी भी आते हैं, राजा राजा रानी भी आते हैं, साधु साध्वी श्रावक श्राविका भी आते हैं, और देव भी आते हैं, सब आते हैं। और भगवान की वाणी से वो भाव पकड़ लेते हैं। और जिनको तिरना होता है वो शब्द वाणी से उनके भीतर चले जाते हैं और स्वतः ही वाणी उनको तार देती। और भगवान ये भी नहीं कहते कि मैं आपको तारने वाला हूँ, मैंने आपको धर्म दे दिया। उनकी वाणी में कभी कर्तापन नहीं होता। दो बातों का ध्यान रखना, हम बहुत जल्दी कर्तापन में आ जाते। कर्तापन अर्थात व्यक्तित्व, मेरा व्यक्तित्व, मैं मैं Shivmuni, मैं साधु, मेरा नाम, मेरा शिष्य, मेरी परंपरा, मेरे इतने शिष्य, मुझे मानने वाले, जानने वाले, ऐसे तुम, मैं पत्नी, मैं पति, मेरे बेटा, आप पति, आप पिता, ये अनादिकाल का मिथ्या तो भरा पड़ा है।
चाहते हुए भी नहीं टूट रहा। देखो, जब आप प्रयास करते हो सत्य में जानने के लिए, फिर कहीं ना कहीं घुस जाता है, कभी इधर से, कभी ऊपर से, कभी नीचे से। क्यों घुस जाता है? हमारा जन्म ही मिथ्यात्व में हुआ, हमारा पोषण ही मिथ्यात्व में हुआ, और आसपास का जो वातावरण वो मिथ्या से भरा हुआ है। माँ ने शिक्षा दी, वो मिथ्यात्व की शिक्षा दी। मैं तेरी माँ, तू मेरी सेवा करना। जो आप स्कूल में जाते हैं, अध्ययन करवाते हैं, वो भी सारा मिथ्यात्व से भरा हुआ है। मैं ऐसा नहीं कहता कि तुम स्कूल में बच्चों को मत भेजो, मैं माता-पिता के विरोध में नहीं हूँ। सत्य क्या है? एक है ये लौकिक, एक है पारलौकिक, एक है व्यक्तित्व, एक है अस्तित्व। हम व्यक्तित्व की चर्चा ही नहीं करेंगे, प्रभु व्यक्तित्व की चर्चा ही नहीं करते। उनकी किसी वाणी में देख लो, उत्तराध्ययन के 36 अध्ययन लो, भगवान ने व्यक्तित्व का पोषण नहीं किया। कोई भी अध्ययन ले लो। पहला विनय, विनय झुकना सिखा, समर्पण, परिचय, इतने परिचय, 22 परिचय कैसे सहन करता है जीव? जब वो जीव और अजीव का बोध करता है, भेद में आता है, सत्य में स्थिर होता है, तो मक्खी मच्छर गर्मी भयानक लग रही है, कुछ फर्क नहीं पड़ता। आज हम जरा सी गर्मी लगे तो क्या चाहिए? पंखा चाहिए, एसी, पंखा भी काबू नहीं आता, एसी चाहिए। एसी की हवा ज़्यादा अच्छी लगती है, पंखा तो ओल्ड फैशन हो गया। पहले ऐसे हवा करते थे, फिर वो पंखा खींचने वाला आया, फिर वो ऊपर से चलने वाला आया, अब एसी आ गया, आगे पता नहीं क्या आएगा। क्यों चाहिए इतनी सुरक्षा शरीर के लिए? क्या आप तपा नहीं सकते? यदि आपको गर्मी लग रही है और आपकी इच्छा होती है पंखा चल जाए या एसी चल जाए, इसका मतलब तुम्हारा आकर्षण अभी भी शरीर पर है। लगने दो गर्मी, ठंडी लगने दो, भूख लगने दो, प्यास लगने दो, क्या हो जाएगा? इस तपाओ, सभी तीर्थंकर भगवंतों ने इस देह को तपाया था, और जो भी कर्म उदय में आएंगे इस देह पर आएंगे। कर्म उदय में आते हैं हम दबा देते हैं। रोग आता है तुरंत डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर की दवाई दे देता है।
दवाई भी तीन दिन में ठीक होगी, सात दिन में होगी या एक सप्ताह में होगी, बात वही होती। तो मैं ऐसा भी कहता भी हमारी सहनशीलता क्यों कम हो गई है, हमारा सारा आकर्षण क्योंकि मिथ्यात्व में हुआ। माँ को संस्कार देना चाहिए, जन्म और मरण के पार की बात करनी चाहिए। सती मदालसा जैसी माँ होनी चाहिए। उन्होंने कैसे शिक्षा दी बेटों को, सात बेटों को संन्यासी बना दिया। भेद और अभेद, जीव और अजीव का भेद, कुछ भी करो, शरीर को अलग कर दो और आत्मा में स्थिर रहने का प्रयास करो। धर्म किसे कहते हैं आप? धर्म, आप धर्मवान हो नहीं है? बोलो, है कि नहीं है? कैसे धर्मवान? धर्म किसे कहते हैं? यदि आप नियम उपनियमों का पालन कर रहे हैं, यदि आप यहाँ भी आ रहे हो, एक बोझ लेके आ रहे हो कि दो घंटे आना ही पड़ेगा, तो वो आप धर्म में स्थित नहीं हुए। धर्म आपको आनंद, उल्लास, रोमांच फलित करता है। कुछ भी करो, जब आप धर्म करते हैं आपके भीतर एक आनंद, एक उल्लास, एक प्रेम, एक मैत्री, एक समता, एक दृष्टा भाव, ज्ञाता भाव लेके आता है। यदि आप कर्ता में आते हो, कर्ता दुख, पीड़ा, बेचैनी, विषाद आदि व्याधि उपाधि लेके आता है। और क्रियाकांड करते हुए भी आप कर्ता में आते हो तो दुख आता है। तो धर्म, चाहे आप महाव्रत ले लो, चाहे आप संयम ग्रहण कर लो, चाहे आप नियम उपनियम ले लो, वो क्रियाकांड है। संयम भी क्रियाकांड है। यदि संयम में रस नहीं आया, संयम में रुचि नहीं आई, संयम में आप अपने में स्थित नहीं हो पाए, अपने में स्थित हो सत्य के प्रति, अपना कहो, सत्य कहो, आत्मा कहो, सेल्फ कहो, रूह कहो, अस्तित्व कहो, बीइंग कहो, चेतना कहो, उस सत्य के प्रति रुचि, जिस चीज में रुचि होगी उसमें आनंद आएगा। बोलो, आएगा कि नहीं आएगा? यदि आपकी रुचि है तो आप उत्तराध्ययन सूत्र भी पढ़ोगे, आपकी रुचि है आप ध्यान भी करोगे, आपकी रुचि है आप विनय भी करोगे, आपकी रुचि है तो घर का कार्य भी करोगे। किस लिए करोगे?
कि ये देह मिली है, कुछ मेरे कर्तव्य है घर के लिए, वो मुझे करने हैं। उसमें रस नहीं आएगा, कर्तव्य लेके करोगे। पर यदि आप साधना में, ध्यान में, स्वयं में स्थित होके उसमें पुरुषार्थ करते हो, वो आपको आनंद देता है। जो कार्य आपको भीतर से आनंद दे दे वो धर्म है, वो सत्य है। देख लीजिए, वो आपको सेटिस्फैक्शन देता है, संतुष्टि देता है, आराम देता है। हम आराम किसको देते हैं? देह को आराम देते हैं। नींद आती है किसको आती है? भूख लगती है शरीर को लगती है। मनोरंजन शरीर के लिए होता है। और जो कुछ करते हैं तो आराम किसको देना चाहिए? हम आराम किसको देना चाहिए? आराम जीव को आराम देना चाहिए, जीवात्मा को आराम देना चाहिए। हम किसको देते हैं? आजीव को, शरीर को आराम दे रहे हैं। तो ये क्या हुआ? जीव को आराम क्या दोगे? जीव का आराम क्या है? अपने में ठहर जाना, अपने में स्थिर हो जाना, ये जीव का आराम है। देना चाहिए जीवात्मा को आराम, हम दे रहे हैं शरीर को आराम। सारी दुनिया में देखो, शरीर के आराम के लिए धन किसके लिए चाहिए? और प्रभु ने कहा साधु को पैसा रखना ही नहीं, तो क्या साधु को सुख नहीं है? साधु को शांति नहीं है? गृहस्थ के लिए पैसा भी जरूरी है, पर पैसा अन्याय अनीति से तो नहीं कमाना चाहिए। पैसा कितना कमाना चाहिए? कहीं ब्रेक लगना चाहिए, उतना चाहिए जितना ज़रूरत है। उसके बाद पैसा अधिक आ गया वो तुम्हारा अधिकार ही नहीं है। तुम कुछ भी करो, बांटो, लुटाओ, रखो, अपनी संपत्ति मत मानो उसको। तुम्हारी संपत्ति क्या है? अपने में स्थित होना, अपने में ठहरना, अपने में उतर जाना, अपने में रुचि रखना, अपने से प्रेम करना। अपना यानी आत्मा, अपना यानी सत्य, अपना यानी अस्तित्व, अपना यानी धर्म, अपना यानी होना, अपना यानी बीइंग, अपना यानी चेतना। शब्द अलग-अलग हैं, भाव एक ही है। प्रभु की वाणी कहीं से सुन लो, शब्द अलग होंगे, भाव एक ही होगा। तो जब भगवान की वाणी आती है, हर जीव भाव पकड़ लेता। और जो समझ लिए कि मैं, लोग समझते नहीं, इसको आनंद मानते।
सुबह उठते हैं, अखबार पढ़ते हैं, पैटी लेते हैं, होटल में खाना खाते हैं, घूमने जाते हैं, और ज़्यादा पैसा आ जाए तो और मनोरंजन के साधन ढूंढते हैं, इसको धर्म समझते हैं, इसको सुख समझते हैं। ये सुख नहीं है। जितना तुम देह को आराम दोगे, देह की सुरक्षा करोगे, उतना ही दुख उठाओगे, उतना ही दुख तैयार रहना। विचार कर लेना। देह की सुकुमारता को तोड़ो, जो तुम्हारे पास है उसको आने दो। कर्म बीज शरीर पर प्रकट होगा और उसमें आप समता में रखो तो आ जाओ। भगवान की वाणी में हे गे उपाधि रूप विषयों का ही वर्णन होता है। क्या समझे आप हे गे उपाधि से? कोई आपके पास आता है, एक पुरुष आता है, एक स्त्री आती है, या कोई आता है, उसमें आप क्या हे गे उपाध्याय लेते? हे गे उपाध्याय के जीव और अजीव की बात नहीं, आत्मार्थी व्यक्ति को क्या हे है गे है उपाध्याय है। एक संसारी व्यक्ति को क्या हे है क्या गे है क्या उपाध्याय। अपने जीवन से लागू करो ना, शास्त्र की बात शास्त्र तक रहने दो। आत्मार्थी व्यक्ति ने एक पुरुष को देखा, एक स्त्री को देखा, उसमें क्या हे है क्या गे है क्या उपाध्याय है। हर वस्तु में हे भी है, गे भी है, उपाध्याय भी है। बोलो है कि नहीं? क्या हे है क्या गे है क्या उपाध्याय है। आत्मार्थी किसी शरीर के आकर्षण पर नहीं जाएगा, उसके शरीर को गौण कर देगा, उसके भीतर की चेतना समझेगा। क्या समझेगा? चेतना। वो समझता है SOHAM की धारा उसके भीतर से प्रकट होगी। SOHAM मेरे में और सिद्ध भगवान में, मेरे में और उसमें कोई अंतर नहीं। वो स्त्री पुरुष को देखता, उसके रूप को नहीं देखता, उसके धन को नहीं देखता, उसके व्यक्तित्व को नहीं देखता, उसकी पद प्रतिष्ठा को नहीं देखता, उसके पास कितना धन है, वो कैसा है, उसको उसके कोई मतलब नहीं। समझे? हम क्या देखते हैं? रूप को देखते हैं, वो किस खानदान का है, उसके पास कितना धन है, वो मुझे कितना सहयोग दे सकता है, वो मेरा मित्र बन सकता है या नहीं बन सकता। हम अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए उसका मूल्यांकन करते हैं।
आत्मार्थी व्यक्ति व्यक्तित्व को अलग कर देगा और उसमें भीतर चेतना, जो मेरी चेतना उसकी चेतना में कोई अंतर नहीं। ये SOHAM की धारा, ये SOHAM केवल बोलने के लिए नहीं कहा गया। तीन ध्यान जो बेसिक ध्यान मैं बार बार रिपीट करता हूँ, SOHAM अपने जीवन में ला, कोई आए SOHAM, मेरे में और सिद्ध भगवान में कोई अंतर है ही नहीं। सिद्ध भगवान और मेरे में कोई अंतर नहीं, सभी में मैं हूं और मुझ में सभी हैं, तो क्या भेद रहेगा बोलो? क्या भेद रहेगा? कोई भेद रहेगा नहीं। अमीरी गरीबी भी एक हो गई, सुख दुख एक हो गया, ऊंचा नीचा एक हो गया, धन एक हो गया, स्वामी सेवक एक हो गए। ठीक है, व्यवहार दृष्टि को जब जरूरी हो आपको कहना पड़े, आपके घर में सेवक है उसको कुछ समझाना पड़े, उसको समझाओ, पर अंतर में स्वामी और सेवक में अंतर नहीं। SOHAM की धारा को भीतर लाओ, SOHAM. जब सिद्ध भगवान और मुझ में कोई अंतर नहीं तो स्वामी और सेवक में क्या अंतर है? पुरुष और स्त्री में क्या अंतर है? ये शरीर ही मिला है, शरीर को क्या देखना? आत्मार्थी शरीर को नहीं देखेगा, आत्मार्थी सत्य को देखे, उसके भीतर जो सत्य छुपा हुआ है उसमें जाए। तो हे गे उपाध्याय सब जगह ढूंढना, केवल जीव और अजीव नहीं, समझे नहीं समझे? हे गे उपाध्याय। तो भगवान की वाणी जब आती है तो भगवान के समीप आने से ही, जैसे भगवान Shivmuni ने कहा समोसरण में गए आप, भगवान की काया को देखा, भगवान समोसरण में बैठे हैं, उनकी वाणी आ रही है, और उसकी समोसरण में जाने से, भगवान की काया को देखने से एक हे गे उपाध्याय आंतरिक आप सुख से जुड़ जाते हैं, आंतरिक सुख आपको मिल जाता है। उनकी वाणी समीप आने से, उनकी वाणी सुनने से क्या ही है छोड़ देते हैं, क्या गे है जान लेते हैं और उपाध्याय ग्रहण कर लेते हैं। सभी जीव, चाहे पशु पक्षी है, चाहे देव है, चाहे मनुष्य है, इसलिए सबसे पहले मिथ्या तो तोड़ो, मिथ्या दर्शन शल।
तुम कितने उपवास कर लो, व्रत कर लो, संयम ग्रहण कर लो, पर मिथ्या दर्शन छल नहीं टूटा तो क्या होगा? जन्म और मरण का चक्कर बढ़ता रहेगा। कहीं मैं और आप मिथ्यात्व के घेरे में तो नहीं आ रहे। मिथ्यात्व बहुत गहरा है, अनादिकाल से भटकाया है मिथ्यात्व ने। लगता है अच्छा, मुंह बड़ा अच्छा लगता है, माँ को बेटा बड़ा प्यारा लगता है जब बच्चा जन्म लेता है, और 24 वर्ष तक पालती है माँ, और वो बच्चा फिर किसी और का बन जाता है, माँ को बड़ी पीड़ा होती है, होती है। तो माँ पहले ही कहती बच्चा मेरा है ही नहीं। माँ पहले ही स्वीकार कर ले कि बेटा मेरा नहीं, मेरा क्या अच्छा ही नहीं, मैं तो आत्मा, वो भी आत्मा, स्वीकार कर ले, मोह तोड़ दे। ये मोह कर्म है। मेरा बेटा, मेरा पति, मेरा धन, जो मेरा मैं मेरे का ध्यान किया था ना, ये बार बार रिपीट करो। बेसिक शिविर बहुत गहरा है। लोग कहते हमने एक बार कर लिया, 4 साल पहले किया था, कि हम दूसरे शिविर आ जाओ भाई, उसको पक्का तो करो। बेस ही पक्का नहीं होगा, फाउंडेशन पक्की नहीं होगी तो महल कैसे खड़ा होगा? इसलिए बार बार तुमको भी कहता हूं, यदि आपने 7 दिन का भी शिविर कर लिया, बेसिक लगे तो आ जाना, आप रिवाइव हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा। और हर बेसिक में मैं देखता हूं देशना में अंत, हमारी स्थिति में अंतर आ जाता है। इसने पहले शिविर किया होता है, दूसरा करता है, चौथा करता है, उसकी, उसकी स्थिति में, उसकी अंडरस्टैंडिंग में, उसकी सूझ में, उसकी समझ में बढ़ जाती है, फर्क आ जाता है। मैं और मेरा, ये केवल बोलने नहीं है, क्या मेरा क्या है। अनादिकाल से हमने अपना मान लिया, मेरा बेटा, मेरा पति, काय का पति। अध्यात्म दृष्टि की बात कर रहा हूं, कोई सत्य यही है, इसको स्वीकार कर लो। अध्यात्म अलग है और व्यवहार अलग है। व्यवहार में ठीक है, घर में रहो, माता पिता की सेवा करो, माता पिता को दुख ना दो, वो भी ठीक है। हम ऐसा नहीं कहते कि माता पिता की सेवा मत करो, हम ऐसा भी नहीं कहते कि रहो, पर वो तुम नहीं हो, वो तुम्हारा नहीं है। अब 4 महीने के बाद हम चले जाएंगे, क्या हम याद करते रहेंगे आपको? हम साधना को कहेंगे तुम दोबारा आ जाओगे, हम आपको फिर साधना की बात करेंगे।
मत भूलना आपने जो अस्तित्व में आना, व्यक्तित्व का पोषण किया। कोई गुरु आपको मुंह में बांधता है तो वो गुरु नहीं है, वो गडरिया है। वो गडरिया जैसे बकरियों को इकट्ठा करता है ना और एक बाड़ बना देता है। कोई बकरी, मेरी शब्द कड़वे लगेंगे आपको, मैं कड़वा बोल रहा हूँ, मुझे पता है मैं कड़वा बोल रहा हूँ। वो गडरिया है, गडरिया को देखा, वो बकरियों को और बांधता है और बाड़ लगा देता है, कोई भैंस बकरी उधर ना निकल जाए। क्यों भाई, क्यों बांधे? हमारा अधिकार क्या है? क्या अरिहंत परमात्मा किसी को बांधते हैं? क्या गुरु कोई समकत दे सकता है? समकत को दे लेने नहीं किसी। सत्य कोई बाजार में बिकता है? खरीद लो जा करके। सत्य कोई बांधता नहीं। क्या bhagwan mahaveer ने चौदह हजार साधुओं को बांधा था भगवान ने? सत्य को स्वीकार कर लो, तुम तिर जाओ। तिन्नानंग तारियानंग बुद्धानंग बोहियानंग मुत्तानंग मयगानंग बन जाओ। मेरी में और सिद्ध भगवान में कोई अंतर नहीं। तो कोई गुरु आपको कहे कि मेरी समकत ले लो, मैं कभी नहीं कहता मेरी समकत ले लो। मैं कभी किसी को नहीं कहता, मैं दर्शन करने के लिए नहीं कहता। मैं एक बात जरूर कहता, पांच दिन का शिविर कर लेना। ये मेरी परंपरा कहो, मुझे अच्छा लगता है, या मैं कहता हूं मुझे मिला है, मैं तृप्त हूं, आनंदित हूं। कोई साधु आए, कोई वैरागन आए, तुम आओ दर्शन करने के लिए, मैं एक ही बात कहता हूं, एक ही बात कहता हूं, शिविर कर लो, तुम्हारा जीवन रूपांतर। और बहुतों का हुआ है। सत्य मिल गया तो तुम भी सत्य ले लो और करके देख लो, सामने लग रहा है, करो, और क्या चाहिए। इस पंचम काल में हमें अरिहंत परमात्मा की कृपा मिल गई, वाणी मिल गई, और जो सूत्र लिखे हुए हैं रहस्य प्रकट हो गए हैं। कोई सूत्र में कुछ नहीं मिलता, पता नहीं लगता। आत्मा के बारे में क्या जानोगे, क्या पता करोगे? वो सारे रहस्य अरिहंत परमात्मा ने अपनी वाणी में खोल खोल के बता दिए। अनंत कृपालु है वो, और निश्चित तुम जाओगे उनके पास यदि आपकी श्रद्धा है, आपकी भक्ति है, आपका अंतःकरण से लगाव है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए प्रभु, आपकी चरण शरण चाहिए, मैं भी भवसागर से पार होना चाहता, मुझे पार कर दो, मुझे अपने जैसा बना लो, मुझे कुछ नहीं चाहिए, तुम निश्चित पहुंचोगे।
सच्ची प्रार्थना, सच्ची भक्ति आपको लेके जाए। और मुझे मिला है। मेरी एक ही प्यास थी महावीर की साधना, और बहुत वर्षों के बाद मिली, बहुत ठोकरे खाने के बाद मिली, और बहुत देर के बाद मिला ना, अच्छा लगता है। After pain you get the fruit, after pain you get the fruit, that is most valuable. बहुत प्रतीक्षा के बाद, बहुत पीड़ा के बाद फल आता है तो मीठा होता है। After pain you get the fruit of it, you realize it, you love it, you feel it, you enjoy it, you deserve it, क्योंकि तुमने उसके लिए पुरुषार्थ किया, मेहनत की। एक बात और पूछना चाहता हूं, वास्तविक सम्यक दर्शन क्या है? The real सम्यक दर्शन, सत्य सम्यक दर्शन कहो, सत्य कहो, एक ही बात है। वास्तविक सम्यक दर्शन क्या है? The truth, वो क्या है सम्यक दर्शन? जीव और अजीव का ज्ञाता, जीव और अजीव का पूरा एक रेखा खिंच जाए, जीव और अजीव की एक रेखा खिंच जाए, और होगा, अभी नहीं होगा। जैसे जैसे आप ध्यान करते चले जाओगे, जैसे जैसे आप डूबते चले जाओगे, मिथ्यात्व टूटता चला जाएगा, समकत परिपक्व होता चला जाएगा, आप निश्चित जीव और अजीव के ज्ञाता होगे। सेठ सुदर्शन जीव और अजीव के ज्ञाता थे। तभी रानी ने कितना उपलाम दिया। महलों में बुला करके रानी ने अपनी भोगेच्छा पूर्ण करना चाहिए। सुदर्शन नहीं बोले, तुम तो मेरी माँ हो, और दूषण लगा दिया, राजा को बोल दिया कि इसने मेरे महलों में आकर के मेरे से कुचेष्टा करनी चाहिए। सुदर्शन फिर भी नहीं बोले। सुदर्शन ने कहा, राजा की पत्नी माँ होती है, माँ के लिए मैं क्या शिकायत करूं। माँ ने, राजा की पत्नी मोहित हो गई सुदर्शन पर, महलों में गया था। उस समय कोई जमाना होगा, प्रमाणिकता होगी, ऐसा व्यापार धंधा करते होंगे। सेठ सुदर्शन महलों में गया और राजा की रानी उस पर मोहित हो गई और अपने भाव रखे। सुदर्शन ने कहा, नहीं, तुम तो मेरी माँ हो, फिर उसने दूसरा रूप देखा कि यदि मैंने कुछ नहीं कहा, इन्हें प्रकट कर दिया तो मेरा तो गला कट जाएगा, मुझे तो फांसी हो जाएगी राजा ने। तो दूसरा रुख अपनाया कि मेरे साथ भोग भोगना चाहता या कुछ भी कहो, समथिंग शब्द मैं नहीं कहता उन्होंने क्या कहे होंगे। सुदर्शन ने फिर भी कुछ नहीं कहा। मैं माँ के आगे क्या कहूँ? जब माँ एक बार बोली दिया, राजा की पत्नी माँ होती है और पत्नी की पत्नी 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 की माँ भी माँ होती है और अपनी भी माँ माँ होती है, एक पृथ्वी माँ होती है। माँ बहुत बड़ा पवित्र शब्द है। तो राजा ने कहा का सबूत दो, फांसी पे लगा दिया। सुदर्शन ने स्वीकार कर लिया। भेद और भेद के ज्ञाता थे, शास्त्र में जिक्र आता है। सेठ सुदर्शन जीव और अजीव के ज्ञाता थे, मतलब वो जीव में आत्मा में विश्वास करते थे। जीव अलग है, अजीव अलग है। bhagwan mahaveer के दस श्रावक जीव और अजीव के ज्ञाता थे। मुख्य है धर्म की शुरुआत जीव और अजीव के ज्ञाता से होती है। इसकी परिपक्वता आपने शब्द से पढ़ लिया, मुख से बोल दिया, लिख दिया, इससे आप ज्ञाता नहीं बन जाओगे। हर परिस्थिति में आप जीव में रहोगे, जीव के विश्राम में रहोगे, जीव को महत्व दोगे, अजीव को महत्व नहीं दोगे। जीव और अजीव के ज्ञाता थे। सूली पर, फांसी पर सुदर्शन खड़े हैं, कुछ नहीं बोले, कोई प्रार्थना नहीं की, कर्म को स्वीकार कर लिया, मेरा कर्म है तो ठीक। तो कहते हैं वो सिंहासन बन गए। ये है धर्म को स्वीकार करना। सेठ सुदर्शन जीव और अजीव के ज्ञाता थे। हम, मैं और आप, धर्म यही है कि हम जीव को आराम दें, सत्य को में ठहर जाएं, सत्य में स्थित हो जाएं। हमने शरीर को विश्राम दिया है, हमने व्यक्तित्व को ऊंचा उठाया है, और व्यक्तित्व टिकने वाला नहीं है। एक श्वास टूटेगा, सारा व्यक्तित्व धराशायी खंडित हो जाएगा। किसका व्यक्तित्व रहा है? राजा, राणा, छत्रपति, चक्रवर्ती सब चले गए, कौन टिका है? सत्य आत्मा में टिका है।
सार्थक पद कितने हैं? दो पद सार्थक है, अरहत पद और सिद्ध पद। अरहत, अरहंत और सिद्ध। अरिहंत भगवान सहशरीरी सबका कल्याण करते हैं। पंच परमेष्टि में अरिहंत भगवान सबका कल्याण करते हैं सहशरीरी होने के नाते। अरिहंत परमात्मा सीमंधर स्वामी भगवान जब इस वेदमान जो है महावीर क्षेत्र में, वो आने वाली चौबीसी के साथ में आठवें तीर्थंकर तक जो मोक्ष जाना चाहते हैं, सत्य को पाना चाहते हैं, चाहे वो महाविद्य में हो, भरत में हो, कहीं भी हो, पशु पक्षी हो, जो पार होना चाहते हैं, इनकी रुचि है, वही जीव समोसरण में जाते हैं। पशु पक्षी वही जाते हैं, सब नहीं जाते हैं, देव सब नहीं जाते। बहुत से देव हैं, मिथ्यात्वी देव हैं, वो भोगों में लगे हैं, वो मनोरंजन में, नाटक में, देवियों के चक्कर में। जैसे यहाँ जीव उलझा हुआ है, वहाँ भी देव अप्सराओं में उलझे हुए हैं, नृत्य में उलझे हुए हैं, मौज मजा में उलझे हुए हैं। परंतु यदि जो आत्मार्थी देव है, जो सम्यक दृष्टि देव है, वो भगवान के समोसरण में जाते हैं, भगवान की वाणी सुनते हैं। और जो तिरना चाहते हैं इस संसार में, वो देव तिरा देते हैं। देव भी जानते हैं कौन सा मनुष्य ऐसा है जो संसार सागर से पार होना चाहते हैं, उनके पास अवधि ज्ञान है, दृश्य अदृश्य शक्तियां उनको पार उतार दे। ये हमारा उदाहरण है। और बहुत से मुनि बैठे हैं, उनका उदाहरण है। देव शक्ति दृश्य अदृश्य बहुत काम करती। ये समोसरण जो होता है, ये चार दिन का शिविर ऐसे नहीं लगता, तुमको आसानी से तुम प्रवेश में आ जाते हो। बहुत अनुशासनबद्धता से कार्य होता, दृश्य अदृश्य शक्ति जुटती और कैसे महाविदेह और भरत एक होता है। ये तुम्हारा कहीं ना कहीं पुण्य है, इसको तुम नहीं समझ पाते। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, मुझे प्रवचन में आने का मैं ज़्यादा नहीं कहता, कहता हूँ कि श्रुत ज्ञान का आपको लाभ हो जाए, पर ये जो ध्यान शिविर है, ये तुम्हें जो वाणी यहाँ मिल रही है वही वाणी वहाँ।
बहुत शक्तियां काम करती, इसलिए हम शासन देव, शासन माता, दृश्य अदृश्य शक्ति को नमन करते, नमन करना चाहिए जिन्होंने आपको दिया है। तो अरहत पद और सिद्ध पद, सिद्ध जो सिद्ध हो गए, कृतकृत्य हो गए हैं, अष्टकर्म की संपदा। और जो अरिहंत परमात्मा महाविधि में विराजमान है, भरत क्षेत्र में कोई तीर्थंकर नहीं, कोई केवली नहीं, कोई अवधि ज्ञानी होगा तो पता नहीं, हमें कोई बता नहीं सकता, परंतु भगवान की कृपा बरसती है और साक्षात बरसती है। और आप लोगों ने जिन्होंने शिविर किया है, चाहे बेसिक किया है, चाहे दो दिन का किया है, चाहे चार दिन का किया है, आगे सात दिन का शिविर है, उनको अनुभव होता है और वो तिर जाएंगे, पार हो जाएंगे। सच्ची श्रद्धा, प्यास की बात आती, खिंचा चला आता है कि कहीं से कहीं तो मुझे मिलेगा, जहां तुम्हारी प्यास तुम पहुंच जाओगे, निश्चित पहुंच जाओगे। बस इसको समझना, विचार करना और अपने भीतर सत्य को स्थान देना। बार बार प्रवचन तो वही है, बात वही है, पर कहने का ढंग अलग अलग है। खाना वही है, चपाती बना लो, इडली बना लो, पाव बड़ा बना लो, कुछ बना लो, बात तो वही है और सत्य वही है। सत्य को स्वीकार कर लो। ध्यान करेंगे, आंखें बंद, मन वचन काया शांत, शरीर शांत, विचार शांत, सृष्टि शांत, वातावरण शांत, हर दिशा हर किनारा शांत शांत शांत। सिर के सिरे से पांव के अंगूठे तक अपने भीतर शुद्ध चेतना का एहसास कीजिए। तुम केवल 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 आत्मा हो। सिर के सिरे से पांव के अंगूठे तक अपने भीतर शुद्ध चेतना का एहसास कीजिए। तुम केवल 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 आत्मा हो। दृष्टा भाव में रहिए, आते जाते श्वास को दृष्टा भाव से जाने और देखिए। एक श्वास भीतर गया, एक श्वास बाहर आया। एक शरण है धर्म की और शरण नहीं कोई।
एक शरण है धर्म की और शरण नहीं खो। सत्य धर्म के तेज से जन जन मंगल हो, तेरा मंगल हो, सबका मंगल हो, सबका भला हो, सबका मंगल हो, सबका शुभ हो। इसी में एक लंबा गहरा श्वास लें। अरिहंत परमात्मा के चरणों में अनंत कृतज्ञता ज्ञापित करें। एक और लंबा गहरा श्वास अरिहंत परमात्मा के चरणों में नमन और वंदन। दोनों हाथों को आंखों पे ले जाएं, हल्का सा स्पर्श, धीरे से आंखें खोल सकते हैं। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धानं, नमो आर्याणं, नमो उपचायनं, नमो लोय सब साहुनं, धम्म मंगल मुखीठम ahimsa संयमो तम देवाभित्तं नमं संति जस धम्मे श्यामन। श्री चत्तारी मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पानत्तो धम्मो मंगलम। चत्तारी लोगुत्तम अरहंता लोगुत्तम सिद्धा लोगुत्तम साहु लोगुत्तम केवली पानत्तो धम्मो लोगुत्तम। चत्तारी शरणं पवज्जामि अरहंते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहु शरणं पवज्जामि केवली पणत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। चारे।
हरण जगत में और ना शरणा कोई होगा। जो भव्य प्राणी करे आराधन उसका अजर अमर पद होगा, उसका सदा ही मंगल होगा।